तो अलो गाइस जैसे आपको पता है पिछले वीडियो हम लोने फिर्स सेट के चार रोल्स देखे थे कैसे कंप्यूट करने का फिर्स सेट ठीक है ना तो बेस्ट आन इस फोर रोल्स आज हम लोग कुछ गेट के कोश्चन सौल करेंगे राइट यहां पर कोई भी गिवन आनने कोशिच करेंगे ठीक है अगर आपने आप यह वीडियो डिरेक्ट देख रहे हो तो मैं रिकमेंट करूंगा कि आप प्रीवेस वाला वीडियो देख के प्लीज फिर इसको देखो ठीक है क्योंकि वहां पर मैंने बताया method की कैसे हम लोग first set find out कर सकते हैं for example मैंने यहा करेंगे तो नीचे वाला help करेंगा हमें उसको उसको find out करने में easily ठीक है तो पहले मैं क्या करूंगा first of f find out करूंगा first of f find out करूंगा first of f कैसे निका लेंगा हम लोग तो rule 1 ठीक है ना तो क्यों rule 1 क्यों rule 1 क्या बोलता है कि if the production starts with terminal then first of non-terminal is nothing but जो भी पहला रहेगा वही वाला रहेगा जो भी पहला terminal रहेगा वो first set करेगा ठीक है तो अगर आप यहां पे grammar में देखोगे तो क्या है कि first of f is nothing but this open bracket देखो यहां पर terminals कौन-कौन से है terminal यहां पर open bracket है close bracket है and then id है epsilon है what else plus बस इतने यह सब क्या है मेरे terminal है ओके non-terminal कौन-कौन से मेरे e है e-t, t- and f तो सारे non-terminal का मैं क्या निका लोगा first set निका लोगा ठीक है तो first of पहले f निकालेंगे तो first of f is nothing but opening brace है ना पहला देखो opening brace and then id यह दोनों क्या है terminal है तो if the production starts with terminal then हम लोग directly उसको लिख सकते है जो भी terminal रहेगा हो first ठीक है तो first of f open bracket and id next हम लोग first of t dash निकालेंगे first of t dash first of t dash क्या रहेगा first of t dash क्या है star है पहले क्या है star है और क्या है epsilon है तो यहां पर production derive कर रहा है t dash star f t dash and epsilon तो star f t dash का first क्या है star है तो start and then epsilon ठीक है next हम लोग निकालेंगे first of t first of t क्या रहेगा first of t is nothing but first of f ठीक है ना first of t देखो क्या है first of f है first of f ठीक है तो first of already हमने निकाला भी यहां पर है इसलिए मैंने बोला था आपको नीचे सुपर की तरफ निकालोगे तो जो नीचे वाले रहेंगे first of e-dates निकालते है तो first of e-dates तो first of e-dates क्या है आएगा first of e-dates क्या है प्लस and epsilon क्या एगा प्लस and epsilon समझे रहो ना first of e-dates is nothing but plus and epsilon next first of e first of e क्या है गा देखो यह important है 1st of e में क्या आगा देखो 1st of e is nothing but 1st of t समझे रो ना 1st of e is equals to 1st of t and 1st of t क्या है 1st of f 1st of t देखो t का 1st क्या है f है so 1st of t is equals to 1st of f right and 1st of f अभी हमने already निकाला हुए है आप पे तो ये क्या है opening brass and id समझे simple है ठीक है तो this is how we find 1st set of non-terminal तो हमने सारे non-terminal का find out कर लिया e, e-t, t-f और हर एक जो भी non-terminal का 1st हम लोग find out करेंगे उसमें जो मिलेगा हमें क्या मिलेगा टर्मिनल मिलेगा set of terminal मिलेगा ठीक है ना 1st set क्या बताता है from which the production अगर हम लोग समझो कि f जो production दिया है अगर इससे हम लोग derivation किसी भी string का करेंगे तो string कहां से start हो सकता है opening brass से start हो सकता है id से start हो सकता है तो यही होता है 1st का definition ठीक है ना अल्यडी मैंने previous video में बताया था क्या होता 1st set contains all terminals from which string will begin with if you use that non-terminal for derivation तो question number 1 बहुत easy case था जो अलड़ी हमने solve के लिया rule 1 अलमोस्ट पूरा follow किया उसने समझे ना अब second example लेते है ठीक हो इसारे questions gate में पूछे के है तो मैंने लिखा नहीं है सारे questions gate में पूछे के है और इस से यादा बाहर का question को पूछा ही नहीं जाए तो करते हैं कहां से करेंगे नीचे से उपर कीत तरफ करेंगे फस्ट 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 थिक है देखो नॉन टर्मिनल दिया है क्या देखो एक्चुली ना कोश्चन में दिया रहता है मुशली बट नॉन टर्मिनल अगर नहीं भी दिया है तो भी आप डिराइब कर सकते हो नॉन टर्मिनल कौन-कौन से है जो भी लेफ्ट-hand-side में देखो देखो नॉन टर्मिनल को छोड़के जो भी पचा हो सक्या है टर्मिनल है तो गया है प्लस है n-epsalon है star है opening, defining brace है, id है और first of F-desk, देखो A आएगा opening brace, ID, and epsilon, ठीक है, important है, समझा न, first of F-desk, opening brace, ID, and epsilon, next, first of T-desk, 1st of t-days की आएगा स्टार 1st कैसे स्टार है ना स्टाराइगा एंदेन एपसलाँ आएगा ठेक है उसके बाद 1st of t निका लेंगा 1st of 1st of t की आएगा 1st of t is nothing but 1st of f है ना देना 1st of t की आए f है to 1st of f आलिड हम झे निकाला है क्या है फnegर ऑफ एफ ने निंका लारीट तो एशली फॉर्स एफ का ने दिया थाले तो यह कंद लिखते हैं समझें न तो फेस्ट फेस्ट फास्ट फट फ्ट समयों नहीं कल एच हुआ कि है एट अ में विअलरी से मैं खालत है है याझ mart first of e-dice first of e-dice क्या है plus and epsilon first of e-dice क्या है plus and epsilon ठीक है plus and epsilon अब next क्या निकाला है हम लोग first of e first of e first of e first of e देखो बहुत important है first of e क्या है गा first of t आएगा right first of e क्या है first of t दो कि first of t राइट तो first of T में क्या है first of T निकाल लिया ना first of T में क्या है यह सारे है टर्मिनल्स ओप्निंग ब्रेस है ID है एंड एपसलॉन है तो opening ब्रेस आएगा ID आएगा एपसलॉन आएगा अब बताओ मिरेको अगर epsilon present है अगर epsilon present है तो हो सकता तो first of इसका मतलब first of e dash भी आ सकता है first of e में first of t भी आएगा और क्योंकि t epsilon हो गया तो first of e dash भी आ सकता है okay so union first of e dash अल्रीड हमने निकाला हुआ यहां पर क्या है plus and epsilon ठीक है union में पता है कि अगर terms repeated है तो उसको एक ही बार लिखना है ठीक है तो हमें क्या मिलेगा finally id epsilon plus ठीक है तो अगर मैं derivation start कर रहा हूं e से तो मेरा string कहां से start सकता है opening brace से start सकता है id से start सकता है epsilon हो सकता है या फिर plus से हो सकता है ठीक है तो first of e is nothing but opening brace id epsilon and plus ठीक है तो यह बहुत important था समझा आपको first of e is nothing but first of t union first of e union क्यों डाला पता है न क्योंकि t के जाब पर epsilon आ गया था तो t epsilon आ गया इसका मतलब क्या है कि e start हो सकता है directly e dash से तो first of e is first of e dash also union first of e dash कर दिया समझा नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि यहां पर पहले किस का फाइंड करेंगा first of c का फाइंड करेंगे ठीक है तो यहां पर non-terminal कौन कौन से है non-terminal is nothing but s a b c and what is terminal except non-terminal everything is terminal so a small a small b f epsilon g right यह सारे क्या है तो find out करते हम लोग फटापट first of c पहले find out करेंगे ठीक है first of c first of c क्या आएगा g, epsilon क्योंकि production starts with कहा हो रहा है terminal से start हो रहा है right next हम लोग इसका find out करेंगे first of b first of b अब first of b क्या आएगा देखो यहां पर तीन production है एक दो तीन तो एक दो प्रोडक्शन तो किस से start हो रहा है terminal से start हो रहा है तो f and epsilon तो आया गाई and what else b will also come because this production is also starting with terminal only so b will also come okay next first of a first of a क्या आएगा first of a is nothing but this first of a is this and first of a again first of a क्या आएगा देखो दो production अपने पास a b a b c इन दोनों प्रोडक्शन में सबसे पहले कौन सा है a b में a है तो a टर्मिनल था तो लिग दिया आपने next क्या है abc है na abc में फिर्स्ट कौन सा है a है इसका मतलब first of a is small a union first of a तो first of a small a होगा right first of a हमेशा फिर से क्या होगा small a होगा समझेरो ना तो यहां पर आपको confused नहीं होना है तो समझेरो first of a यह होगा ठीक है next next first of s first of a is nothing but first of a so first of a क्या है अभी हमको मिला a ठीक है समझे ना अगर समझो कि a के जब पर अप्सलान होता ना अगर यहां पर समझो कि इसी grammar को मैं थोड़ा modify कर रहा हूं ठीक है मैं क्या लिख सकता हूं इसको s derives a a derives a b a b c epsilon and b derives b b c f and epsilon c derives g and epsilon ठीक है तो अब मैं इसको अब इसमें सब समें find out को रहा हूं फ़र्स्ट क्या आएगा देखो first of c क्या आएगा first of c first of c is g and epsilon right what is first of a first of sorry first of b क्या आएगा first of b is nothing but small b f and epsilon small b f and epsilon जो अभी तक आया था first of a क्या आएगा a interesting है ना first of a first of a क्या आएगा small a and first of a देखो epsilon b है ना देखो first of a क्या है small a and epsilon अब बताओ and union this is first of a देखो मैं वापस लिता हूं first of a क्या आएगा small a तो ठीक है and epsilon right अब बताओ यहां पर एक और production है तो first of a first of a first of a फिट से बता रहे है तो first of a वही आएगा वापस a and epsilon but a के ज़र पर क्या सकता है epsilon आ सकता है एक ज़र पर क्या आ सकता है epsilon होना सकता है तो अगर एक ज़र पर एपसलों आ गया तो first of a first of b बन जाएगा है ना मतलब a epsilon के रहा हो union first of b भी है ठीक है first of b भी है अब b में क्या है b f epsilon मतलब क्या बी एफ के लाँए epsilon b है तो b f तो आएगा ही और epsilon अगर हम लोगी b के ज़र पर डाल देंगे तो a b epsilon हो गया और b b epsilon हो गया इसका मतलब क्या है कि first of c b हो जाएगा तो first of c क्या है g and epsilon है ना तो first of a a epsilon union first of b union first of c भी आएगा अब देखो c में क्या है g तो है epsilon b तो a b epsilon था b b epsilon था c b epsilon तीनों epsilon होगा है मतलब first of a directly epsilon derive करा था उसको epsilon तो already पहले भी derive करा था उसको एक ही पार लिखेंगे समझेंगे ना तो finally हम लोग उसको क्या लिख सकते है तो first of a लिख रहा हूं मैं ठीक है तो a epsilon and what is first of b first of b अभी अभी अमने निकाला right b f and epsilon b f and epsilon already लिखाया मैंने तो बार बर नहीं लिखूंगा first of c क्या है गा g and epsilon epsilon तो epsilon तो already लिख है मैंने तो ही आएगा तो इस case में इस case में first of a में क्या रहेगा a epsilon b f g and again first of a क्या रहेगा first of a okay तो इसी दाइब पूजे रहते हैं जो भी हम लोग कर रहे हैं कभी बोलेगा कि पर्टिकुलर सेट अफ नॉन टर्मिनल में कितने नंबर आप सिंबोल्स हैं ना कितने नंबर आप टर्मिनल से बताओ मिलेको ठीक है तो जैसे यहां पर बोलाएगी इसी तो अगर इसको डिर्कली अफ्सल्व करोंगे तो कर सकता है फिर नीचे सुपर तक तरब सुल्व में प्रूरा प्रैक्टिस बहुजाएगा थिक है तो पहले हम लोग रहें गहरेंगा फर्स्ट फ़र्स्ट अफ एब तो फर्स्ट फ़र्स्ट अफ एगा फटाख से बता तो first of b क्या है g and epsilon यहाँ पर मैं find out करके रख देता हूं first of b क्या हैगा g and epsilon right so this is nothing but d union g and epsilon तो एक इतना हो गया d g and epsilon okay next क्या है first of c first of c आप directly find out कर सकते हो क्योंकि terminal c है बस so h, epsilon आएगा right तो first of c हो गया first of a हो गया first of b हो गया next क्या है first of s find out करना है a important है first of s find out करना है ठीक है तो first of s में क्या रहेगा देखो a रहेगा first of s क्या है एगा first of a union first of c है ना union first of b समझे तो तीन सिंबॉल है और दोनों तीनों क्या नॉन टर्मिनल है तो first of a first of c first of b ठीक है अब देखो first of a क्या है अभी हमने निकाला ना first of a क्या है dg and epsilon dg and epsilon ठीक है तो देखो यहां पर क्याएगा dg and epsilon मैं को बताओ यहां पर a के लिगा पर epsilon आ गया मतलब a पर epsilon हो सकता है यह epsilon हो गया तो मतलब first of s first of c भी बन जाएगा ना first of a first of c भी बन जाएगा राइट बट first of c मैंने लिया है next all the terminal से पहले तो आप इसको इस terminal से समझो ठीक है first of a क्या रहेगा मैं इसको compute करता हो ठीक है इसको compute करता हो ठीक है first of a में क्या हैगा मेरे को पहले first of a में क्या मिला मुझे dg and epsilon dg and epsilon next बताओ अगर मैं a के जाब एप्सलाउन क्योंकि यहां पे एप्सलाउन आगया तो एक जाब एप्सलाउन पूट किया तो first of s first of c भी बन जाएगा है ना so that will be union first of c और first of c अभी हमने निकाला क्या है h and epsilon h and epsilon अब फिर से epsilon आगया मतलब c भी भी epsilon आ सकता है तो first of s first of b हो सकता है अब first of b भी हमने निकाला क्या है जी एप्सलाउन समझे रहो ना और epsilon फिर से वायागा मतलब इसमें भी epsilon आ सकता है तो s derived directly epsilon है है ना s derived directly क्या कर रहा है epsilon directly derived कर रहा है समझे तो first of सीव इससे अपने को a मिला इतना first of s के first of s क्या है first of a union first of c union first of b समझे ना important question है समझो इसको first of s क्या है first of a union first of c union first of b अब first of a में क्या है है dg epsilon dg epsilon a की जाब epsilon होना सकता है epsilon आगया हो तो s derived c b तो first of s क्या होगा first of c so first of c अलड़ी हमने क्या रहा है h epsilon अब फिर से epsilon आया epsilon c की जाब epsilon हो सकता है तो first of s क्या हो जागा directly first of b तो first of bb already हमने निकाला है g and epsilon तो g and epsilon पूट कर दिया अब बताओ यहां पे तीनो तीनो जगह epsilon हो सकता है मतलब a b हो सकता है c b b 3 epsilon हो सकता है मतलब first of s directly क्या derive कर रहा है epsilon derive कर रहा है तो first of s में union epsilon भी आ गया और अब इसको नहीं लिखो जो भी चलेगा क्योंकि union time फ्राइन पे ऐप्सलाँ तीनो जगह present है एक जगह भी present हो तो भी epsilon आई आता है ठीके बट समझें ना concept अब next क्या है first of c अब first of c देखो first of c क्या है h and epsilon first of c क्या है h and epsilon अब मिरेको बताओ c के जगह पे epsilon आ सकता है c के जगह पे again epsilon आ सकता है मतलब first of s में a epsilon हो गया तो first of s is directly first of this और a इसमें क्या है start कहां से हो रहा है terminal से start हो रहा है मतलब small b से तो first of s is small b समझे रहो ना तो union small b इंपोर्टेंट है next first of b right next first of b first of b क्या आएगा अभी अमने निकाला है जी एंड एप्सलों जी एंड एप्सलों राइट अब देखो first of b यहां पर भी एप्सलों हो सकता है मतलब first of s directly epsilon के बाद non-terminal derive कर रहा है first of s is small a so union a समझा ना एक question सबसे ज़्याद है important अगर एक question समझ गया है मतलब first of s किसी का भी आप निकाल सकते हो ठीक है अगर नहीं समझा तो एक बार वापस इस वीडियो को repeat करना ठीक है समझ जाएगा आपको ओके तो हम लोग को क्या-क्या मिला है इसमें लिखते हैं ठीक है क्या-क्या मिला में d g epsilon d g epsilon h epsilon एकी पार लिखेंगे then g अलड़ी लिख दिया है एपसलॉन लिख दिया है h लिख दिया है b b दी आएगा ठीक है एंड वाट एल्स विल कम जी अलड़ी लिख दिया है वैने एव उल्सकंद ओके तो इस दो सिंबॉल आएंगे ठीक है तो यहां पर मुसली सो यहां पर क्या एंसर आए गाए इसका और व्हुमिश्भार फॉ 2 3 4 5 6 total 6 symbol तो त्येक्ति यह कोश्चन गेट में पूछा पूछा गया था ठीक है इस फूर भी ऑप्षण दिया गया था मुसली चाह सब बहुत लोगो चार आया था टीक है अब इसका एंसर एक्षूल क्या है 6 है टीक है 6 सिंबॉल जो लोगों द्यान से किया रहे गा इसको तो उसको उनको कर्रेक्ट आंसर मिल रहे ठीक है तो फिर्स्ट आफ एस विल कंटें सिंबॉल्स ओके फिर्स्ट देखते हैं हम लोग ठीक है जहां से हमारा पूरा कॉंसेट लियर हो जाएगा तो यहां पर क्या दिया है एस E F and E derives G and Epsilon F derives F and Epsilon ठीक है तो find out करते है फटा पड़ा हम लोग तो फ़हले नीचे से find out करेंगे फिर्स्ट आफ first of F के आएगा F and Epsilon right next first of E so first of E is nothing but G and Epsilon right first of D first of D के आएगा नहां दोगा first of D first of E आएगा first of D के आएगा first of E आएगा but first of E में क्या है G and Epsilon मतलब G and Epsilon तो आएगा but क्योंकि Epsilon आएगा first of E में तो first of D directly first of F भी derive कर रहा है तो मतलब this will be union of first of F तो first of E क्या है G, Epsilon union F, Epsilon तो यह क्या हो गए है G, F and Epsilon ठीक है next देखते है first of C first of C क्या हैगा small B and Epsilon simple है यह तो बहुत simple था ठीक है and then first of B first of B में क्या है तर्मिनल है तो directly first of B क्या है क्या है सी आएगा small C ठीक है ना terminal है अब देखो first of S क्या है आएगा first of S है ना last follow में कर रहा हूं यह आपर first of S क्या हैगा small A अगर हम लोग स्टार्ट से स्टार्ट करेंगे इस ग्रामर में तो कोई भी स्ट्रिंग डिराइब करो आप कुछ भी any number of strings हो सकते मतलब infinite length string हो सकता है बट वह स्ट्रिंग हमेसा कहां से start होगा A से start होगा कहां से start होगा A से समझे ना तो first of S में सिफ A आया ठीक है ना और BDH का कोई मतलम ने निकला ठीक है तो important क्या था A वाला important था ठीक है और भी important नहीं था simple है rule 2 के rule 3 के based पे पूरा solve होगा है ठीक है so guys this is all about first set ठीक है ऐसे ही compute करते है first set इससे जादा बाहर का कोई question पूछा नहीं याएगा ठीक है सबसे tough question मैंने लिए है और सारे solve है ठीक है तो this is the rules of how to find first set of any given production और any given contest ठीक है और मैंने कुछ पांच examples लिए जो already gate exam पूछे करे थे जहांस हमने समझा कि कैसे हम लोग first set compute कर सकते हैं okay so guys thank you for watching this video